इंदौर में सैयद नाहर शाह वली सरकार के पिचहत्तरवें उर्स की तैयारी जोरों पर। सुबह 10 बजे चादर पेश कर उर्स की शुरुआत होगी। आपको बता दें, दरगाह नाहर शाह वली के पिचहत्तरवें उर्स इस बार होने जा रहे हैं। उर्स की पूरी तैयारी कर ली गई है। दरगाह सदर डॉक्टर रिजवान की सदारत में इस बार उर्स होने जा रहे हैं, जिसमें देश के जाने माने कव्वाल अपना कलाम पेश करेंगे। हर वर्ष की तरह इस वर्ष उर्स मैदान को कुछ अलग अंदाज में सजाया गया है। वहीं बहुत बड़ा वाटरप्रूफ पंडाल भी लगाया गया है, जिसमें जेंट्स और लेडीज के बैठने की व्यवस्था अलग-अलग की गई है। मेला परिसर में टू व्हीलर और फोर व्हीलर वाहनों का प्रवेश बंद रहेगा। इस बार उर्स में किसी को कोई जवाबदारी नहीं दी गई है। दरगाह सदर डॉक्टर रिजवान पटेल खुद उर्स की तैयारी में जुटे हुए हैं। उनके आगे किसी की नेतागिरी नहीं चल रही है। पटेल उर्स के झूले सहित मीना बाजार में लगने वाली दुकानों को भी आवंटित कर रहे हैं, जिससे बिचौलियों में हड़कंप मचा हुआ है। इस बार उनकी दाल नहीं गल रही। पटेल पूरी शिद्दत से उर्स को सफल बनाने के लिए हर प्रयास कर रहे हैं, ताकि किसी को कोई परेशानी भी ना हो और इस प्रकार उर्स में होने वाली आमदनी से वक्फ बोर्ड को बड़ा लाभ पहुंचे। वैसे सूत्रों की माने तो इस बार जो उर्स होने जा रहा है वह सबसे बड़ा और सबसे अच्छा उर्स होने जा रहा है, जिसमें एक रुपये का भी भ्रष्टाचार नहीं किया गया है। क्षेत्र की जनता बड़ी खुश नजर आ रही है। जिस प्रकार उर्स की तैयारी की जा रही है, दरगाह सदर डॉक्टर रिजवान पटेल का कहना है, मैं किसी भी कमेटी पर कोई इल्जाम नहीं लगाना चाहता हूं, पर इतना जरूर बोलना चाहता हूं कि इस बार जो उर्स में आमदनी हो वो पूरी ईमानदारी के साथ वक्फ बोर्ड में जमा की जाएगी।